नमस्ते आप सभी दर्शकों को। और आज विषय पर हम चर्चा करने जा रहे हैं भारत के विभाजन के लिए वस्तुतः दोषी या उत्तरदायी कौन। और इस विषय पर चर्चा के लिए हमारे साथ एक बहुत ही महत्वपूर्ण डॉक्टर Ishtiaq Ahmed आज हमारे साथ हैं। मैं पहले तो स्वागत करता हूं डॉक्टर Ishtiaq Ahmed का। नमस्ते sir, good evening from here. मैं आप
बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्ते Sanjay ji, nice talking to you.
और मैं परिचय करा दूं दर्शकों से आपका कि डॉक्टर Ishtiaq Ahmed जो है वो बहुत ही बड़े स्कॉलर हैं, Professor Emeritus हैं पॉलिटिकल साइंस के Stockholm University में, और इन्होंने बहुत सारी पुस्तकें लिखी हैं, जिसमें से एक जो बहुत चर्चित पुस्तक है उसका नाम है Jinnah his success his successes failures and role in history. इसके अतिरिक्त और भी पुस्तकें हैं। एक और मैं पुस्तक प्राप्त करने की कोशिश कर रहा था, पाकिस्तान the garrison state, लेकिन वो मुझे मिल नहीं पाई इंडिया में, और वो चूंकि किंडल पे नहीं है, तो उसकी ई बुक नहीं है, तो इसलिए भी I was not able to get hold of that. तो वो भी मेरी विश लिस्ट में पड़ी हुई है। तो सर आज हम बात करेंगे और मुख्यतः हमारा फोकस होगा 1940 से लेके और 1947-48 तक का जो पीरियड है, जिसमें ये पूरा का पूरा जो Partition की जो रूपरेखा है वो उसी में तैयार हुई। उसके पहले बस एक मैं थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड में जाने का प्रयास करूंगा, और वो है जब हम टू नेशन थियरी की बात करते हैं तो टू नेशन थियरी का आपकी पुस्तक में भी, आपकी किताब में भी जो उसका जिक्र है और जो उसका मेंशन है वो ट्वेंटियथ सेंचुरी का ही है। जबकि मैं देखता हूं कि ये आप टू नेशन थियरी का यदि बात करना शुरू करें तो आप देखें जाके तो हिदाया जो इलेवेंथ सेंचुरी की लिखी हुई है उसमें भी जो मार्गिनानी है वो लिखता है, सियर की बात करता है, which is relations with others, और इंटरनेशनल रिलेशंस के रूप में उसको स्कॉलर्स ने उसको ट्रांसलेट किया है। उसके बाद हम और नीचे आ जाएं तो आप फतावा आलमगीरी देखें, जो Fatawa Alamgiri it is treated as some kind of a very important Islamic text, और अंग्रेज़ों के टाइम पे वो मोहम्मडन लॉ था। और अभी भी जो हमारे आर्टिकल जिसको कहते हैं शरीयत एक्ट 1937 जो भारत में लागू है, उसमें जो पर्सनल लॉ है, जिसको कहते हैं कि पर्सनल लॉ लागू होगा मुस्लिम्स पे, वो भी बेसिकली इसी फतावा आलमगीरी के तहत है। और जो कई सारे लोग जैसे ओवैसी ने तो पब्लिकली कहा है कि हम फतावा आलमगीरी मानते हैं, उसमें भी पूरा का पूरा जो गैर मुसलमानों के साथ जो रिलेशंस है वो किताबुस सैर या जिसको जो सियर है आपके हिदाया में, उसमें डिफाइंड है। मैंने अभी उसके ट्रांसलेशन शुरू किया है और एक वॉल्यूम उसके दस वॉल्यूम में है, तो उसका एक वॉल्यूम अभी मैंने हिंदी में ट्रांसलेट किया है। उसका हिंदी और इंग्लिश ट्रांसलेशन नहीं मिलता, एक सिर्फ इंग्लिश में एक किताब ट्रांसलेटेड है आउट ऑफ सेवेंटी थ्री। तो उसमें भी साफ साफ दिखाई पड़ता है। फिर उसके बाद वो फॉलो होता है। आ, शेख सरहिंदी उसी की बात करते हैं जिसको बाद में टू नेशन थियरी कहा गया। आ, उसके बाद फिर बात आती है तो शाह वलीउल्लाह भी वही बात करते हैं। फिर उसके बाद फिर आपके ये जब अलग अलग हो जाते हैं, ये देवबंदी बरेलवी दोनों वही बात करते हैं। बल्कि आपके <clears throat> Sheikh Ahmad रज़ा बरेलवी तो उनके तो नफ़रत के अहकामात बहुत प्रसिद्ध हैं। वो तो खैर देवबंदी को भी काफिर मानते थे, वो बात अलग है, लेकिन वो पूरे के पूरे हैं। और बाद में जो मूवमेंट चला उसमें भी खिलाफत के वक्त से ही ये कौमियत मुत्तहिदा और कौमियत जुदा गाना ये दो अलग अलग हो गए थे। तो Jinnah को ही टू नेशन थियरी का आर्किटेक्ट क्यों कहा जाता है?
बैकग्राउंड दी है उस पर थोड़ा सा मैं आपको आ, एक और किस्म की इंटरप्रिटेशन नहीं बल्कि I would like you to look at this एक और एंगल से।
जी।
देखें, जो थियोलॉजी होती है वो स्कॉलर्स का एक कंसर्न है। जिंदगी और जिंदगी के जो इंटर रिलेशंस हैं वो थियोलॉजी से बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होते हैं। आप ये देखें कि जब मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध के अंदर हुकूमत कायम की तो एक प्रॉब्लम हो गया, क्योंकि कुरान की एक आयत है जहां कहा गया है कि ज्यूज और क्रिश्चियंस और एक ग्रुप होता था सेबियंस, वो तो जब आईसिस ने ये जुल्म किया इराक में तो पता लगा कि कुछ ये सेबियंस अभी भी जिंदा हैं पहाड़ों के अंदर। हाँ जी तो आ, कुरान शरीफ के अंदर है कि ये लोग मुसलमानों के दरमियान रह सकते हैं अगर ये जजिया देने को तैयार हो जाएं, तो उन्हें उनका मजहब और उनके जो अकायद हैं वो आप कायम रखने दें।
जी। जी।
अब for Mohammad bin Qasim the problem was कि यहाँ जो दो ग्रुप थे, एक तो हिंदू थे राजा दाहिर और उनके सपोर्टर्स, और दूसरे बुद्धिस्ट थे।
तो ये दोनों इस कैटेगरी में तो नहीं थे आते। Then he sent, उन्होंने भेजा ये मसला दमिश्क में, जो बनु उमैया का हेडक्वार्टर था, कि इन लोगों से कैसे डील किया जाए।
या
तो वहां से जो रूलिंग आई वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हिंदुस्तान के अंदर थियोलॉजिकली नैरो माइंडेड इंटरप्रिटेशन भी हुई है और एक एनलाइटेंड आप कह लें या आप कह लें टॉलरेंट इंटरप्रिटेशन भी हुई है। वो ये वहां से रूलिंग आई कि ये लोग भी अल्टीमेटली एक ही खुदा को मानते हैं, बाकी इनका तरीका मुख्तलिफ है। अगर ये आपको जजिया दें, प्रोटेक्शन टैक्स, तो आप इनकी जो है मंदिर उनको रिकंस्ट्रक्ट करना, उनको मेंटेन करना और इनके मज़हब को आप तंग ना करें। तो एक तो रूलिंग ये है। दूसरी रूलिंग जो है वो यही है कि क्योंकि ये तो ना क्रिश्चियंस हैं ना ज्यूज हैं, तो इन पे जुल्म हो सकता है। और हिंदुस्तान की तारीख में दोनों किस्म के आपको कैरेक्टर मिलेंगे। मैंने अक्सर अपने जो बड़े अजीज हिंदू दोस्त हैं आपकी तरह, उनसे बात की है कि अगर वाकई इस्लाम थियोलॉजी की बुनियाद पे नैरो माइंडेडली चलता तो 700 साल की जो इन्होंने हुकूमत की है, at the time when the British took over, तो सिर्फ 20% लोग हिंदुस्तान के मुसलमान हुए, 80% हिंदू या सिख या कोई और कैसे फिर रह गए। तो मेरी ये आर्ग्यूमेंट है कि जो यहाँ पे इन्वेडर्स आए, उन्होंने जब यहाँ पे अपनी हुकूमत कर ली, तो जो इस इलाके का एक एक है फॉर्मूला कि रूलर कोई भी हो, he is the protector of all communities, उसकी बुनियाद पे आप देखेंगे कि अकबर भी आए और भी कई एनलाइटेंड रूलर्स आए। एक एक्सट्रीम थियोलॉजिकल पोजीशन औरंगजेब की भी आ जाती है, और औरंगजेब के आने के बाद उसी मुगला मुगल एम्पायर का जवाल भी शुरू हो गया, क्योंकि यहाँ का मॉडल था मिल के चलने का। और आप मुझसे यकीन करें, मैं जब punjab की Partition पे रिसर्च कर रहा था तो कई ऐसे इंसिडेंट आए जहां पे मुझे ये पता लगा कि वास्ट नंबर ऑफ पीपल जो punjab की कंट्री साइड में गांव गुंव, उन्हें पूरा इस्लामिक कलमा भी नहीं आता। उनकी हरकतें, उनकी सोच, उनकी समझ जो है वो वही है जो आम हिंदुओं की होती थी। कन्वर्ट तो किसी तरीके से वो हो गए। मसलन मैं पंजाबी हूँ, Lahore के रहने वाले, हमारे हमारे घर में बीफ पकाना, सर्व करना was considered a major sin, you couldn't do it. तो ये जो लेयर्स है ना सोसाइटी के अंदर।
रिलेशनशिप के। Theology is too narrow to define real life. मेरे ख्याल से अगर मैं यूं आपकी बात का जवाब दूं तो वैसे तो आप देखें, आपकी सपोर्ट में मैं बताना चाहता हूं।
जी।
1944 में जब Jinnah साहब को पूछा, Jinnah साहब ने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में फॉरेन कॉरेस्पॉन्डेंट आए हुए थे, तो वहां पे उन्होंने जो बयान दिया वो मैं आपको बता देता हूं, which supports your point of view. उन्होंने कहा कि जिस दिन पहला इंडियन मुसलमान हुआ उसी दिन पाकिस्तान की फाउंडेशन जो है रखी गई, क्योंकि जब वो कन्वर्ट हुआ तो उसकी कम्युनिटी ने उसे ऑस्ट्रसाइज कर दिया, यानी उससे अपना रिश्ता खत्म कर दिया।
हम्म।
तो एक आपकी सपोर्ट में <laughs> Jinnah साहब ने वही आर्गुमेंट ली जो सबसे नैरो है। लेकिन एक और एक और बयान देख लें, 14 अगस्त को, एक तो है ना 11 अगस्त का Jinnah साहब का बयान कि जी Hindus will cease to be Hindus and Muslims will cease to be Muslims, not in the religious sense because that is a matter of private faith, but as citizens of the state.
हम्म।
इसके ऊपर मेरी किताब के अंदर भी बहस है, बहुत झगड़ा भी है, वो पढ़ी आपने।
हाँ, वो पूरी पढ़ी है मैंने, वो पूरी पढ़ी।
लेकिन 14 अगस्त जबकि एक्चुअली इनॉग्रेट हुआ पाकिस्तान की कंस्टिट्यूएंट असेंबली, तो Lord Mountbatten was there as representative of the king emperor.
जी जी।
उन्होंने खड़े होकर कहा कि देखें अब आपका मुल्क बन गया और आपको मुबारक हो, आपके अंदर से ही बहुत बहुत बड़े अजीम लीडर हुए हैं, मसलन अकबर। Jinnah साहब ने जब उनके जवाब में खड़े हुए तो कहा कि हमारे role model holy prophet Muhammad हैं, जिन्होंने सबसे पहले ज्यूज और क्रिश्चियंस को डिफीट किया और फिर उनको आइडियली ट्रीट किया। तो Jinnah साहब ने अकबर को नहीं माना, उन्होंने अपने तरीके से एक इस्लामिक फॉर्मूला दिया पाकिस्तान के लिए।
हाँ।
एक और आपको मैं बता दूं बिफोर आप अगला सवाल करें, क्योंकि आज ये गुफ्तगू जो हो रही है ये हिस्टोरिक है, शायद इस किस्म की पॉइंट ऑफ व्यू आपने कम ही सुने हो। जून 1947 में जब 3 जून Partition प्लान अनाउंस हो गई, तो तो क्वेटा में स्टाफ कॉलेज, जहां पे ऑफिसर जाते थे कोर्सेज के लिए ना, जो ऑफिसर जैसे प्रमोट प्रमोशन होती है तो नए कोर्स होते हैं, तो वहां पे जो उस जमाने में इंस्ट्रक्टर थे उनमें थे मेजर मोहम्मद याहिया खान, जो बाद में प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान भी बने और जिस जिनके दौरान ये ईस्ट पाकिस्तान बांग्लादेश का क्राइसिस हुआ। तो उनके जो सुपीरियर थे कर्नल सक्सेना, उन्होंने उसे कहते हैं ब्रेक ब्रेकअप पार्टी, यानी इंडियन ब्रिटिश आर्मी जिसमें मुसलमान, हिंदू, सिख, क्रिश्चियन सारे इंडियंस उस फौज में थे। ये अब ब्रेकअप हो रही थी क्योंकि थ्री जून Partition प्लान आ गई थी। तो कर्नल वर्मा ने कहा कि देखें हम एक ही फौज में ट्रेन हुए, हमारी दोस्तियां हुई, हम एक ही थे, लेकिन अब आपका मुल्क बन रहा है तो मैं आपको मुबारकबाद देना चाहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि हम दोनों नेशन जो है ना मिल के मोहब्बत से और प्यार से इस इलाके में रहें। तो मेजर याह्या खान खड़े होकर उन्होंने कहा, sir to what is there to celebrate today? आज कौन सी खुशी की बात है? Today is a day of mourning, आज तो दुख करने की बात है। Together we would have been a great power, now we will start fighting one another. तो एक ये पॉइंट ऑफ व्यू भी है जो मैं ये आपको बताना चाहता था कि मुसलमानों को स्टीरियोटाइप करके देखना इतना ही बुरा है कि हिंदुओं को या किसी और ग्रुप को जिनकी इतनी पुरानी हिस्ट्री है, इतने उनके अंदर कल्चरल वेरिएशंस हैं, एथनिसिटीज हैं, उनको आप स्टीरियोटाइप करके कहें कि थियोलॉजी का ये they are bound by theology. अरे कोई बाउंड बाय थियोलॉजी नहीं है। <laughs> मैं आपको बताता हूँ, Lahore के अंदर ये रमजान के अंदर लेस देन टू परसेंट लोग रोजा रखते हैं और नमाज जो है ना five times, I think less than two और फाइव परसेंट पढ़ते हैं, कोई भी नहीं पढ़ता। ये सारी चीजें आउटडेटेड हो चुकी हैं। मौलवियों के मुताबिक शादी जो है नौ साल के बाद लड़की से हो जानी है, हो जानी चाहिए। मुझे एक पाकिस्तान के घर में दिखाएं सिवाय गरीबों के जहां कोई लड़की को देता हो। The times have changed, जैसे जैसे नई वैल्यूज आती हैं। देखें हिंदुओं के अंदर लड़कियों को प्रॉपर्टी नहीं थी मिलती, बचपन में शादी हो जाती थी और जिस लड़की का मंगेतर मर जाता था तो उसको ए, बुरा समझा जाता था कि इसकी किस्मत ही बुरी है, तो घर के अंदर उन्हें नंगे पांव रखा जाता था और पीपल के पता नहीं उसके ऊपर उनको खाना देते थे। ये किसने मेरे यहाँ पे ही स्टॉकहोम के अंदर एक मेरी पंजाब पंजाबी इंडियन प्रोफेसर नहीं प्रोफेसर नहीं स्कॉलर है, उन्होंने एक पूरा नॉवल लिखा था इसके ऊपर। तो वो भी तब्दील हो गया, आप में भी तब्दीलियां आई, मुसलमानों की तब्दीलियां पाकिस्तान बनने की वजह से रुक गई हैं। तो ये मेरा एक तफसीली एक्सप्लेनेशन है। अब आप अपना सवाल करें।
जी हाँ, नहीं खैर वो टॉपिक फिर अलग हो जाएगा। आज तो हम बेसिकली Jinnah पर जा रहे हैं, क्योंकि उसमें भी मैं भी आजकल बात चल रही है हमारी, तो एक पसमानदा ग्रुप है वो बहुत वोकल हो रहा है और वो जो है बहुत सारी चीज़ें जैसे क्या कहता है कि साहब वो या हमारे यहाँ तकलीद होती है, तकलीद में हमें सिर्फ नकल करना है, हमें तकलीद करनी, हम अपना दिमाग नहीं लगाना है।
जी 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 जी, जी, बिल्कुल। बिल्कुल सही। जी।
और ये जो पूरा जो मुल्ला मौलाना अशराफ मुल्ला मौलाना क्लास है, यही हमको चलाता है, यही हमको एज फुट सोल्जर यूज़ करता है, यही हमसे दंगे करवाता है, यही हमें भड़काता है और बाद में अलग ये खुद अलग रहता है, इसको कभी कोई नुकसान नहीं होता, हम ही इसके जो है वो शिकार होते हैं।
बिल्कुल। ठीक है।
खैर, इसको बहुत सारी अगर हम जाएंगे Partition राइट्स वगैरह में तो उसमें बहुत सारे एग्जांपल्स मिल जाएंगे।
नहीं, लेकिन वो जो उनका जो दुख है वो बिल्कुल मुनासिब है, क्योंकि ये सारा अशराफिया की शरारत थी, बल्कि कराची के एक पोएट हैं अपना जॉन एलिया, वो अ, ये अमरोहा से गई हुई फैमिली है। उनकी तो एक कहावत है कि ये जो पाकिस्तान है ये तो अलीगढ़ के लौंडों की शरारत है। तो आप ये भी सुन <laughs> तो ये आप देखिए punjab के अंदर कोई पाकिस्तान पुकिस्तान सिंध में कुछ भी नहीं था, इनको 37 में एक वोट नहीं मिला।
<laughs>
आप ये देखें, how do you explain that अगर थियोलॉजी की बुनियाद ही होती। नो, ऐसे नहीं हुआ। पूरे अंग्रेजों ने फिर जब देखा कि हिंदुस्तान आज़ाद हो रहा है और ये हमारी बात नहीं मान रहे, तो इनको काउंटर करने के लिए उन्होंने फिर जो एक तरीका है डिवाइड एंड रूल इस्तेमाल किया, that's it.
मैं आपका एक टॉक देख रहा था और उस टॉक में आपने फरमाया
अच्छा। जी।
कि Jinnah was not so much interested in partition as he was interested in the dismemberment of India.
अ, नहीं, ऐसे नहीं है। वो मुझे उन्होंने कहा कि आप कहते हैं कि जो मैंने कहा, जो मेरी किताब की मेन फाइंडिंग है वो ये है कि Jinnah was had no vision about Pakistan कि वो कैसा होगा।
Ji.
उनकी सारी जो है आप कह सकते हैं जीनियस कह लें, उनकी इवल गुड जीनियस जिस तरीके से भी आप देखना चाहें, वो थी कि किसी तरीके की तरीके से हिंदुस्तान की Partition ज़रूर होनी चाहिए। उसके अंदर फिर जब Partition के साथ-साथ उन्होंने इस किस्म की भी बातें की कि जो साउथ इंडियन द्राविड़ है, उनको कहा कि अगर आप आज़ादी मांगेंगे तो हम और जो मुसलमान यहाँ हैं वो आपको सपोर्ट करेंगे। सिखों को भी कहा कि अगर आप चाहें तो हम आपको एक स्टेट दे देते हैं, अगर आप उन हमें उनकी बाउंड्री दिखा दें। तो वहां पे मुझसे पूछा गया कि does didn't he want dismemberment of India? I thought it's a legitimate concern, क्योंकि अगर ये होता है तो सिर्फ पाकिस्तान नहीं बनता, साउथ इंडिया भी चला जाता है।
और और भी इलाकों में भी ये इस किस्म की हरकत हो सकती है, तो डिसमेंबरमेंट ऑफ इंडिया भी उसी का हिस्सा हो सकता है। So I agreed with him. मेरी जो किताब के अंदर आर्गुमेंट है कि ये कहा जाता है कि वो तो Partition चाहते ही नहीं थे, वो तो पावर डीलिंग चाहते थे। कांग्रेस ने उन्हें पावर डीलिंग का कोई, मैंने कहा ये बिल्कुल बकवास है, इसकी कोई बुनियाद नहीं है। उनकी सारी जो एफर्ट है वो ये है कि हिंदू और मुसलमान कभी एक कौम नहीं बन सकते, एक मुल्क में अमन और चैन से नहीं रख सकते, लिहाजा इनको दो मुल्क दे दिए जाएं। ये उनकी आर्गुमेंट है, ये है मेरी मेन फाइंडिंग।
जी हाँ, जी हाँ। हाँ, वैसे तो चौधरी रहमत अली ने जो कॉमनवेल्थ ऑफ पाकिस्तान बनाया था, जो मैंने आपको दिखाई थी मेरी, वो नक्शा है इस इस किताब में यहाँ पर।
हाँ जी। अब मेरी किताब में भी है, मेरी किताब में भी है।
ये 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 चौधरी रहमत अली का नक्शा।
Jinnah साहब ने, जी जी, Jinnah साहब ने सेलेक्टिवली इकबाल को और चौधरी रहमत अली को इस्तेमाल किया है। इकबाल को तो उन्होंने एक्नॉलेज किया है, लेकिन रहमत अली की सारी आर्गुमेंट्स इस्तेमाल की हैं विदाउट एक्नॉलेजिंग कि ये एक्चुअली रहमत अली की। ये भी मेरी किताब के अंदर है, अगर आप डिटेल में पढ़ेंगे तो।
जी हाँ।
जी।
अब आपने एक और जब बात करी है पूरी की, आपने Jinnah के पूरे टाइम को चार भागों में बांटा है, चार डिविजन्स किए उसके, और 40 टू 47 का जो पीरियड है उसमें एक बात जो है वो आपने जो आर्ग्यूमेंट लिया है, मैं चाहता हूँ आप उसे थोड़ा सा और इलेबोरेट करें।
जी। जी।
वो ये है कि आपने कहा कि भाई ठीक है कि Jinnah में बड़ी सारी खासियतें थीं, लेकिन क्या ब्रिटिश की हेल्प के बिना वो कुछ भी कर सकते थे?
जी। जी।
क्योंकि बहुत सारे ग्रेट लोग होते हैं, लेकिन वो सक्सेसफुल हों उसके लिए सर्कमस्टेंसेस होनी चाहिए।
मुनासिब बात।
और यदि ब्रिटिश ने उनके साथ में ये प्लान नहीं कर लिया होता, आपने वेवल को भी कोट किया है 1943 में कि उनका आपने लिखा, I think you are quoting Walter Reed, कि वो चाहते थे कि 30 साल तक कम से कम ब्रिटेन जो है वो और यहाँ बना रहे, लेकिन फिर सेकेंड वर्ल्ड वॉर के लॉजिक और ये बाकी जो डेवलपमेंट में उसमें वो जब नहीं हुआ तो चर्चिल और एस्टैब्लिशमेंट का जो बेसिक प्लान था डिवीजन करने का, उस पे ब्रिटेन भी चूंकि उसी ओर टिल्ट कर रहा था, इसलिए Jinnah was able to do this.
जी जी। जी जी। बेशक, जी जी जी। Absolutely, बेशक, यही मेरा फाइंडिंग है, बिल्कुल सही है।
मेरा उसमें कहना है कि कांग्रेस की जो विशी वाशी एटीट्यूड थी, और यदि वो बिल्कुल फर्म रहे होते कि उनको यूनाइटेड इंडिया चाहिए, तो भी Jinnah और ब्रिटिश ये नहीं कर पाते। जी।
देखिए, खान अब्दुल गफ़ार खान ने जब ये Partition अनाउंस हो गई तो कहा भी कि हमने तो कभी Partition मानी नहीं थी, आपने मांग के हमें भेड़ियों के आगे छोड़ दिया है। तो आपकी बात भी कुछ लोग इस तरीके से देखते हैं। मैंने उसके अंदर जो आर्ग्यू किया है वो है कि माउंटबेटन के रोल को समझने की बहुत ज़रूरत है।
जी।
कहा जाता है वो Nehru के बहुत दोस्त थे, उनकी जो बेगम थी वो Nehru की पता नहीं उनके साथ पर, कोई पर्सनल रिलेशंस भी थे, लेकिन हकीकत क्या है माउंटबेटन की? माउंटबेटन मई 1947 में जाके कन्विंस किया कि हम ये जो Partition है ना जून 48 की बजाय मिड अगस्त में कर दें और जल्दी से यहां निकल जाएं। वापस आने के बाद what did he do? उन्होंने जवाहरलाल Nehru को कहा कि देखो भाई, Jinnah और मुस्लिम लीग वो कॉमनवेल्थ का के मेंबर होना चाहते हैं और अगर वो मेंबर हो जाते हैं और आप मेंबर नहीं बनते तो जंग के अगर जंग हो जाती है तो हमें तो अंडर ट्रीटी कॉमनवेल्थ मेंबर को सपोर्ट करना पड़ेगा। माउंटबेटन उसके बाद जाते हैं कायदे आज़म मोहम्मद अली Jinnah के पास और कहते हैं देखो आपकी जो, जो एप्लीकेशन जो है ना कॉमनवेल्थ की, मैं उसको अप्रिशिएट करता हूं, लेकिन अगर हिंदुस्तान मेंबर नहीं बनता तो ये नहीं हो सकता कि हम एक छोटे मुल्क को तो एडमिट कर लें और एक इतने बड़े मुल्क को अपने खिलाफ कर लें। तो तभी आपकी एप्लीकेशन मानी जाएगी अगर हिंदुस्तान भी मेंबर बनता है। तो मेरी वहां पे आर्गुमेंट ये है कि माउंटबेटन ने दोनों को कॉर्नर करने की कोशिश की कि कॉमनवेल्थ में ही आप लोगों का निजात है, वरना you will be left on your own. और उस जमाने में सेकंड वर्ल्ड वॉर अभी ख़त्म ही हुई थी, रूस का बाकी दुनिया में इतनी तोड़ फोड़ ये सारा कुछ थी। तो कांग्रेस के अंदर जो एक ग्रुप पहले से एग्री कर गया था, सरदार पटेल, क्योंकि वो रियलिस्ट थे कि अगर पाकिस्तान जाता है और इंडिया नहीं जाता तो बैलेंस ऑफ पावर हमारे खिलाफ हो जाएगा। Nehru got converted sometimes in May 1947। तो इन दोनों को भी उन्होंने इस तरह ब्लैकमेल करके डरा के तो कन्विंस कर लिया कि Partition तो अब होनी है। देखिए, Partition का फैसला उसमें दो डेट्स आप देख लें, 11 मई 1946 को एक मेमोरेंडम किया था तैयार फील्ड मार्शल ऑकिनलेक ने, जिसमें था कि पाकिस्तान बनना चाहिए या नहीं।
जी हाँ। जी हाँ।
एक आर्गुमेंट हक में, एक खिलाफ, एक हक में, एक खिलाफ, एक हक में, एक खिलाफ। लेकिन जो कंक्लूजन उन्होंने निकाला वो ये था कि नहीं, इंडिया यूनाइटेड रहेगा और इसकी जो मेन यूनिटी को कायम रखने की जो इंस्टीट्यूशन हमने बनाई है, ब्रिटिश इंडियन आर्मी अगर यूनाइटेड रहेगी तो सोवियत यूनियन, क्योंकि अंग्रेजों का 1833 से जिसे कहते हैं ना बग बेयर, वो रशिया था जो बाद में और भी बड़ा एक बग बेयर बन गया जब वो सोवियत यूनियन बन गया। तो सोवियत यूनियन यहाँ ना आ जाए, हाँ जी, इसलिए इंडिया की Partition ना की जाए।
जी।
लेकिन मैंने वहां पे कहा है कि उसी मेमोरेंडम के नीचे जनरल वेन जो उनके नेक्स्ट टू कमांड थे ना, उन्होंने लिखा है I do not agree. तो वहां से साबित होता है कि ब्रिटिश इंडियन आर्मी में एक लॉबी जो चर्चिल के पास थी, और चर्चिल के लिए एक ऑथर हैं मार्टिन, उन्होंने लिखा है कि, और वेवल ने भी कहा है कि जिन Churchill wanted a piece of India for himself, ठीक है।
जी।
तो उसके बाद जब ये सारी मेरा पूरा एक चैप्टर, जब आपको संजय जी टाइम मिले ना, वो चैप्टर जरूर पढ़ें, the British decision to partition India, जहां पे मैंने शो किया है कि वो अपनी इन्वेस्टमेंट्स, अपनी आइडियोलॉजिकल कंसर्न सारों का जिक्र करते हैं।
हाँ, कुछ पढ़ी है मैंने उसको।
और जी जी आपने पढ़ी है, तो I am very glad you have done.
I have read a part of that. Yes yes.
और फिर 12 मई 1947 को एक महीना, एक साल एक महीने बाद, three heads of the British armed forces, army, navy और एयरफोर्स, जो इनके हीरो थे सेकंड वर्ल्ड वॉर के, फील्ड मार्शल मंटगुमरी और कॉलोनियल ऑफिस से शायद लॉर्ड इसमे, और ये इन्होंने मेमोरेंडम बनाया कि अगर Partition होती है तो गुड, हम Jinnah साहब, हाँ वहां लिखा है कि Jinnah साहब जो हैं वो तो कॉमनवेल्थ ज्वाइन करना चाहते हैं, whereas Hindustan may go its own way, ये वहां पे लिखा हुआ है। इसलिए हम पाकिस्तान से Karachi port facilities, Pakistan airfields और पाकिस्तान मैन पावर जो है ना, उनकी डिमांड करें। और संजय जी, ये अंग्रेजों की चाल आप जरा देखें, जब ये अफगान सो कॉल्ड जिहाद हुआ है तो इन्होंने पाकिस्तान को इस्तेमाल किया है ना। अगर हिंदुस्तान होता एक यूनाइटेड ग्रेट पावर तो हम क्यों इस्तेमाल होते?
हम्म।
डिवीजन ऑफ इंडिया के बाद ये सारा कुछ हुआ है। जवाहरलाल की और बहुत गलती हैं और मैं भी मानता हूँ एक ह्यूमन बीइंग के साथ मिसकैलकुलेशन कई हो जाती हैं, मगर उनकी मैंने स्पीचेस पढ़ रहा हूँ, मैं एक और किताब भी लिख रहा हूँ, एक बैकअप किताब इसके ऊपर, जहां पे उनका जो स्टैंड है वो ये है कि अगर हिंदुस्तान तकसीम होता है तो ये कमज़ोर होगा और ये कॉलोनियल पावर्स हमें फिर तंग करेंगी। और मैं देखता हूँ यूक्रेन वॉर के बाद ये बात सच्ची साबित हो गई है। अगर इंडिया के डिवीजन्स हो जाती और डिसमेंबर हो जाता तो ये किस काबिल था। जितना भी इंडिया Partition के बाद बना उसको मजबूत किया। ठीक है, आप कह सकते हैं कि Modi जी ने और भी अपना हिम्मत के साथ किया, पहले शायद पॉलिसीज इतनी मिलिटेंट नहीं थी या इतनी वो नहीं थी, ये आप लोगों की अपनी डिसीजन है। लेकिन इंडिया को यूनाइट ही रखना Nehru का भी एम था और Gandhi जी का भी था, लेकिन ये हो नहीं सका। जिंदगी में कई चीजें आप चाह आप चाहते हैं लेकिन आपके बस में नहीं होती। अंग्रेजों का फैसला था, मैं इस तरह देखता हूं। और मैंने ये भी पिछले दिनों में सीरीज शुरू की हुई है कि the Muslims who fought for the freedom of India till the very end. आप मेरी वो वीडियोस भी देखें एक के बाद एक। तो हिंदुस्तान की आजादी में सबने हिस्सा लिया है, थियोलॉजी वाले लोगों ने भी हिस्सा लिया। अच्छा, एक आपकी बात खिलाफत मूवमेंट के ऊपर आप ये देखें कि जो खिलाफत मूवमेंट में मुसलमान आए, जमीयत उलमा हिंद, वो तो आखिर तक इंडिया के साथ रहे। अभी जब ये कश्मीर को 370 आपने अबॉलिश किया है, तो मैंने खुद सुना है मौलाना महमूद हुसैनी को कहते हुए कि जी म, हाँ, मदनी, कि वो ये कश्मीर जो है ये इंडिया का अटूट अंग है।
मदनी, महमूद मदनी।
तो वो लोग तो आपके साथ ही हैं, आपके साथ ही।
<laughs> वो वो दिन में दिन में चार बार स्टेटमेंट बदलते हैं वैसे।
मुझे जो उनकी पसंद आई मैंने तो वो आपको बता दी है। ये ये हो सकता है। देखिए मौलवी हर किस जो पब्लिक में बंदा है उसकी हरकतें अगर आप देखना शुरू करें तो कई हो सकती हैं। I agree with you, हो सकता है आप भी दुरुस्त कह रहे हो, ठीक है
मैं बात आपने आपने अपनी किताब में इसको डॉक्यूमेंट किया है कि जैसे ही बात चली Partition की 23 मार्च 1940 को जब ये अ, तकरीर हुई
जी। जी जी।
जिसको आज भी उस दिन पाकिस्तान डे मनाया जाता है,
जी जी।
तो आपने उसमें कुछ फैक्ट्स लिखे हैं। उसमें थोड़ा सा पहला तो आपने लिखा है कि Subhash Bose as president in June 1940, of course he was not president in June 1940.
नहीं नहीं, मेरी बात सुने, वहां पे वो कई लोगों ने मुझे कहा है, मैंने कहा नहीं, मैंने कहा है कि ये फारूक अहमद डार ने 4 चीजें निकाली हैं, वो मेरी फाइंडिंग नहीं है।
अच्छा, अच्छा, ओके, ओके।
हाँ, वो ऐसे है जो इसकी नई एडिशन आई।
हाँ, तो, तो वो क्योंकि बाई 1940 he was already under house arrest और अप्रैल 39 में वो हट गए थे प्रेसिडेंट से।
हाँ, that's right. वो उनकी बिल्कुल सही है। मैंने जो नई एडिशन आ रही है ना उसमें ये करेक्ट कर दिया है, क्योंकि मेरा, मैंने वहां ये कहा है कि ये फिरोज, अ, फारूक अहमद डार के 4 हैं occasions. I have not said कि ये जो उन्होंने कहा ये दुरुस्त है। शायद मुझे वहां कह देना चाहिए था कि ये उन्होंने डेट ही गलत दी है। तो ऐसे है, वो मेरी फाइंडिंग नहीं है, वो किसी का क्लेम है।
जी हाँ, जी हाँ।
फिरोज अहमद डार का, फारूक अहमद डार का।
और राजगोपालाचारी वाली बात आपकी, अ, जो उसमें फारूक अहमद दर को कोट किया, राजगोपालाचारी को कोट किया है, फिर अ, उसके बाद, अ, Gandhi का भी वो आया है, बट Gandhi का वो जो, जो था वो हम अब उसको देखते हैं कि it was only, it was not a serious और sincere offer, it, it was only the matter of saying.
जी, जी। अब ये आपका पॉइंट ऑफ व्यू है, सिंसियर और नहीं, देखें ऐसे हुआ है कि जनवरी 1940 में Jinnah साहब के घर, ये मालाबार हिल वाले घर में तीन बंदे, अ, तीन बंदों की महफिल हुई, मीटिंग हुई।
जी।
Jinnah साहब तो होस्ट थे, पेरियार जो हैं साउथ इंडियन द्राविडियन लीडर आए और, अ, डॉक्टर अंबेडकर, और उनकी फोटो भी है, अब तो मैंने वो भी फाइंड आउट कर लिया जो उस जमाने में फोटो उतरी। तो उस जमाने में प्रेस में ये डिस्कशन हो रही थी कि ये तीनों मिलके कांग्रेस के मुखालिफ एक और नेशनलिस्ट पार्टी बनाएंगे, लेकिन 3-4 दिन डिस्कशन के बाद वो, अ, जो है उसमें से कोई रिजल्ट नहीं निकला। और बाद में प्यार यार, प्यार यार उनका नाम है, उन्होंने Jinnah साहब के खिलाफ के से डिसअपॉइंटमेंट की बात भी की कि ही वाज नॉट इंटरेस्टेड। और डॉक्टर अंबेडकर ने भी फिर जो किताब लिखी है ना, पाकिस्तान के पहले प्रूव किया है, आखिरी में कह दिया कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, वो भी बिटर हो गए। और वहां पे वो थियोलॉजी की बात जो आप करते हैं वो डॉक्टर अंबेडकर ने भी की है कि ये इस्लाम में जो ब्रदरहुड है वो इंसानियों इंसानों की नहीं है, मुसलमानों की है। लेकिन वो भी गलत है, मुसलमानों के अंदर हर बात पे तो झगड़ा है, शिया सुन्नी ये वो, ये कोई ऐसी ब्रदरहुड भी नहीं है जो अब पाकिस्तान बनने के बाद ना वहां कोई हिंदू है ना कोई सिख है वर्थ द नेम, तो ये हर वक्त क्यों लड़ते रहते हैं? तो ये that's not, theology doesn't explain Islam one way और द अदर, उसको इस्तेमाल जरूर किया जाता है। तो उसके बाद महात्मा Gandhi का एक खत है सोलह जनवरी 1940 का टू Jinnah साहब, my dear Quaid Azam, I am addressing you as Quaid Azam because everybody now calls you Quaid Azam. You are the only leader in India who can establish a an alternative party to the Congress. The Muslims, the Dalits, and the Dravidians uh, uh, fear that Congress is a upper caste Hindu party. तो आप तीनों मिलके एक और डेमोक्रेटिक पार्टी बनाएं जो इंडिया की यूनिटी के लिए हो, लेकिन कांग्रेस को काउंटर करे। Jinnah साहब ने उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं दिया। तो मेरे ख्याल से he was very serious, आखिर तक उनकी ख्वाहिश यही रही कि Partition ना हो, लेकिन Partition तो अंग्रेजों ने आखिर में फैसला देना था ना कि उनको क्या सूट करता है, तो ऐसे Partition हुई है। आप और मेरा झगड़ा जो है ना, आपका मेरा झगड़ा एक है, लेकिन इसमें अगर तीसरा बंदा आ जाए तो वो आपको भी इस्तेमाल करता है, मुझे भी करता है, ये भी तो आप देख लेना।
हाँ। हाँ, वो तो है ही है, they had the decisive role, इसमें तो कोई डाउट की वाली बात ही नहीं है।
हाँ, हाँ। That's right, that's right, that's
लेकिन जैसे आप Nehru के, आप ये कह सकते हैं कि it was a mistake या one doesn't know whether it was deliberate और it was a mistake. जैसे उनकी जो टेंथ जुलाई 1946 की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है,
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। जी, आप अगर चाहे चाहे तो मैं उस पर भी बोल सकता हूँ।
तो जिस जिस हाँ, जिसकी वजह से फिर उसको बहाना मिला Jinnah को डायरेक्ट एक्शन करने का, और फिर डायरेक्ट एक्शन के बाद जो पॉलिसीज रही कांग्रेस की, वो एक तरह से फिर बाद में बढ़ाती रही।
हाँ। जी, जी।
और फिर इन लोगों ने ये तय कर लिया कि हमारे पास माउंटबेटन जब आ गए तो इन्होंने कहा नहीं नहीं अब जल्दी हो जाने दो, कम से कम कांग्रेस के पास पावर आ रही है तो कांग्रेस के पास पावर आने दो। और ठीक है,
हाँ, ये बात दुरुस्त है, ये आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन उसमें हाँ।
तो ये टेंथ जुलाई से शुरू करके और थर्ड जून तक आपका जो पूरा पीरियड है, इसको आप कैसे देखते हैं?
जी। देखिए 10 जुलाई जो है आ, ये स्पीच जो है दरअसल आखिर तक कांग्रेस की यही पोजीशन रही कि इंडिया को हमने यूनाइटेड रखना है और जो ये यूनिट्स हैं इसके, उनको कितनी हम आ, वो क्या कहते हैं ऑटोनॉमी और प्रोविंशियल पावर्स दे सकते हैं, इस पे हम बहस कर सकते हैं। तो जो उन्होंने वहां पे कहा, वो कोई सरप्राइज़ मुझे नहीं करती because जो डिस्कशन हो रही थी उससे पहले कैबिनेट मिशन दौरान के की डिस्कशंस के दौरान उसमें ये सारी चीज़ें पहले हो चुकी थी। सिर्फ ये कैबिनेट वो डेलीगेशन के पास जाते थे, अपना पॉइंट ऑफ व्यू देते थे और आ, उसके बाद असल में देखा जाए तो ये वेवल से शुरू होती है ना कि जब जब कांग्रेस ने कह दिया कि हम कैबिनेट मिशन प्लान नहीं मानते, तो इन्होंने फिर Nehru को क्यों कहा कि आप आके तो प्राइम अपना हुकूमत बनाएं, अगर वेवल डिडंट वांट it. तो ये वेवल की एक अपनी डिसीजन है। एक और बात बता दूं, अगर आपने वो वाला चैप्टर पढ़ा है कैबिनेट मिशन प्लान का, तो वहां पे एक हाँ, उसमें ये है कि 4 अप्रैल 1946 को डेलीगेशन ने जब Jinnah साहब से मुलाकात की तो उन्होंने कहा कि अनलेस you can show कि ये ईस्टर्न और वेस्टर्न पाकिस्तान डिफेंसिबल होंगे, you leave us no choice but to leave India united.
ना पढ़ा है, पढ़ा है, या
तो मेरी आर्गुमेंट ये है कि उसके बाद ही Jinnah साहब को समझ आ गई कि अगर मैं कांग्रेस अगर मैं ये कैबिनेट मिशन के प्लान को नहीं मानता तो United India means leaving India to the Congress, इसलिए उन्होंने उसे माना, मान लिया, कांग्रेस ने रिफ्यूज कर दिया। लेकिन एक और झगड़ा भी तो हुआ ना, वो झगड़ा ये था कि मुस्लिम लीग ने कहा कि हम इंडिया के लिए कंस्टिट्यूएंट असेंबली में नहीं जाएंगे कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए, और कांग्रेस ने कहा कि ठीक है कैबिनेट मिशन तो हम नहीं मानते, लेकिन हम कंस्टिट्यूएंट असेंबली में हिंदुस्तान के लिए एक यूनाइटेड हिंदुस्तान के लिए कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे। तो दोनों ने आधी आधी बात एक्सेप्ट की ना। और उसके बाद आप देखें संजय जी, ये सारी चीजें होने के बाद आफ्टर ऑल इंटरिम गवर्नमेंट बनी तो सही ना, और इंटरिम गवर्नमेंट ये 10 जुलाई के बाद ही बनी है ना, तो उसको आप क्यों काउंट नहीं करते कि मुस्लिम लीग फिर क्यों वापस आ गई उसके अंदर?
जी।
ये जो हुकूमत है 2 सितंबर को बनी थी इंटरिम, और अक्टूबर के अंदर मुस्लिम लीग को भी ये साथ ले आए, तो Muslim League return to it. उससे पहले कलकत्ते की किलिंग हो चुकी थी, नोआखली का भी हो चुका था, और हाँ वही ना, तो
नोआखाली अक्टूबर में हुआ है, नोआखाली अक्टूबर में हुआ है। नोआखाली में Nehru was already premier by that time.
अच्छा, he was already premier, ठीक है, और बिहार, ठीक है ना, वो हाँ प्रीमियर, हाँ जी, वो प्रीमियर नहीं, वो प्रीमियर तो हो गए थे सेकंड सितंबर से, you are right absolutely.
हम्म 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 वो अक्टूबर में हुआ है, अक्टूबर नवंबर। ji जी जी।
लेकिन मेरा मतलब है कि मुस्लिम लीग इसमें आ गई थी इंटरिम गवर्नमेंट में।
हाँ, आ गई थी।
तो टेंथ जुलाई के बाद फिर क्यों आए अगर ये इतनी बड़ी बात थी? आया तो गए थे ये, लेकिन वहां पे इन्होंने क्रॉस पर्पसेस में काम किया।
एक कैबिनेट जब बनती है, आप और मैं अगर हुकूमत बनाएँ, तो मेरा आप पे ट्रस्ट आपका मेरे पे होना चाहिए ना। ये तो नहीं कि मैं हर वो रिफॉर्म लाऊँ जो आपकी जड़ें काटे <laughs> और आप मेरे खिलाफ काम करें, तो वो इंटरिम गवर्नमेंट भी एक पैरोडी बन के रह गई। क्योंकि by that time I think the Muslim League को ये एश्योरेंस थी कि पाकिस्तान बन रहा है, हम क्यों कॉम्प्रोमाइज़ करें? मुझे तो यूँ लगता है।
हाँ, डेफिनेटली अगर कोई हिंट नहीं हो तो जिस तरह से लियाकत अली खान एक्ट कर रहे थे as finance minister, it was completely at cross purposes, he was thwarting every plan of the Congress और कैबिनेट में लगातार अपोज कर रहे थे।
हाँ, वो बिल्कुल हाँ, सारे कर रहे थे, बाकी भी कर रहे थे।
और उसके लिए पटेल पटेल ने भी अल्टीमेटली ये एक्सेप्ट कर लिया कि ये अनवर्केबल अरेंजमेंट है।
एग्ज़ैक्टली। तो आप और मैं तो एग्री करते हैं हर बात पे, हमारी डिसएग्रीमेंट क्या है ये बताएँ? मैं तो I want to learn from you कि आपकी और मेरी डिसएग्रीमेंट क्या है? मेरी किताब के बाद
मैं मेरी <laughs> खैर आपकी पुस्तक मेजरली Jinnah पे फोकस्ड है। मैं तो I was trying to find out from this कि क्या कांग्रेस इक्वली या मोर कल्पेबल थी?
हाँ। नहीं, कांग्रेस ने हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए विद the best intention भैया, कि सारे इस मुल्क में रहते हैं। सब तो अशराफ़िया नहीं होते, सब ही अपर कास्ट और ये नहीं होते, हर किस्म के लोग यहाँ पे रहते हैं। अगर हम एक ऐसा हिंदुस्तान बनाएँ जिसमें सबका हिस्सा हो तो इससे ज़्यादा खूबसूरत हिंदुस्तान क्या हो सकता है? सारी दुनिया को दिखाएँ कि गुर्बत के बावजूद we all are mutually uh, you know needing one another. मैं तो इस आइडियल को बहुत अपने दिल से कबूल करता हूँ। ये पूरा नहीं हो सका, ये एक दुःख की बात है।
जी, अगर Gandhi अड़ जाते और फास्ट अनटू डेथ पे चले जाते तब क्या होता? जैसे वो करते थे, लेकिन इस इस सिलसिले में नहीं किया उन्होंने।
हाँ, ये आप मान सकते ठीक है, ये कह सकते हैं कि कई चीज़ें हो सकती थी, जो नहीं हुई। तो थोड़ा-थोड़ा ब्लेम तो हर एक पे आना चाहिए ना।
<laughs>
ये तो आना चाहिए। हाँ, ठीक है।
जी।
मैं आपकी इस बात को मानता हूँ। I think this is a valid point.
जी हाँ।
हाँ।
और एक आपने Jinnah के सेकुलरिज्म पे बड़ा अच्छा है इस पे एनालिसिस किया है कि Jinnah के इलेवेंथ अगस्त वाली जो स्पीच थी उसको लेके बहुत सारे लोगों ने उनको सेक्युलर करार कर दिया, यहाँ तक कि आ, हमारे यहाँ के कुछ लीडर्स भी हैं जिसके ऊपर लेके इंडिया में भारी रिएक्शन भी हुआ।
हाँ। जी, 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 बिल्कुल, बिल्कुल।
तो वो इलेवेंथ अगस्त की स्पीच का मैं दर्शकों को ये नहीं बताता कि मैंने चूंकि वो पढ़ा है, मैं आपके मुंह से ही सुनना चाहता हूं कि आप उस इलेवेंथ अगस्त की स्पीच के बेसिस पे Jinnah को कैसे देखते हैं?
बिल्कुल, बिल्कुल। जी। नहीं, मैं तो देखता हूँ कि Jinnah साहब इन बाकी सारी पॉलिटिशियन से ज़्यादा श्रूड थे।
इन्होंने देख लिया कि अब तो हिंदुस्तान, देखें हो क्या रहा था, मेरी punjab की Partition भी कभी आपकी हिम्मत हो तो वो पढ़ें, उसकी एक सेवेंटी फिफ्थ ईयर एडिशन भी आ रही है, रूपा वाले छाप रहे हैं। तो मार्च 1947 से यहाँ पे punjab में दंगे शुरू हो गए थे और पहले 3-4 महीने ये मुस्लिम मेजॉरिटी डिस्ट्रिक्ट्स में सिखों और हिंदुओं पे ही हमले ज्यादातर होते रहे हैं। लेकिन जुलाई 1947 में फिर सिखों ने जत्थे बनाए, आरएसएस भी इन्वॉल्व हुई, तो फिर उन्होंने बदले लेने शुरू किए ईस्ट punjab में मुसलमानों से। और, अ, अगस्त के अंदर जो एक दो ट्रेन्स दिल्ली से आई उस पे हमले भी हुए। तो Jinnah साहब को समझ आ गई कि अगर ये हमले पूरे हिंदुस्तान में होते हैं तो 35 मिलियन मुसलमान वहां से अगर आ जाएं तो पाकिस्तान जो उस जमाने में वेस्ट पाकिस्तान था उसकी तो पॉपुलेशन 33.7 मिलियन थी। ईस्ट पाकिस्तान किसने जाना था, वो तो भूख नंग का इलाका था, शायद बिहार से और ईस्टर्न यूपी से कुछ आते, सारे तो हमारी तरफ आते वेस्ट पाकिस्तान में। तो Jinnah साहब ने फिर ये he wanted to convince the Indian government कि आप मुसलमानों को वहां ही रखें, हम हिंदुओं और सिखों का ख्याल रखेंगे। एक बात यहाँ पे कहता जाऊं कि Jinnah साहब की जितनी तकरीरें हैं पा-, गवर्नर जनरल बनने के बाद माइनॉरिटीज पे, तो वो यही है कि इनका ख्याल रखें, इस्लाम में कहा गया है कि माइनॉरिटीज की सेफ्टी आपकी ड्यूटी है, ये है वो है, लेकिन उनकी बात किसी ने नहीं सुनी। अगर हिंदू और सिख पाक-, वेस्ट पाकिस्तान में रह जाते तो आज मुस-, उनकी पॉपुलेशन स्ट्रेंथ 21% होनी थी। ये मैंने sir, nobody has ever done this, I have shown this, हाँ जी, विथ फिगर्स।
जी।
लेकिन उन सबको वहां पे भागना पड़ा या वो चले गए, whatever description you want to use. और सिर्फ सिंध के अंदर, इंटीरियर के अंदर जहां पे हिंदू चंद बच गए, उनमें से I think 70% upper caste थे, बाकी दलित थे। वही आज तक 1.6% है, 1.6% है।
नहीं, नहीं, अब, अब उल्टा था, 70% दलित थे।
नहीं, मेहल आप चेक करें, I don't think upper caste ज्यादा थे जो रह गए थे, क्योंकि अभी तक वहां पे चंद बिग बिजनेसमैन और ये वो हिंदू हैं। ये इतनी भी, ये जो 47 में हुआ उसके बाद जो लोग रह गए वो वहीं पे रहे, ये ऐसे भी नहीं है।
जी।
अ, अभी तक Lahore के अंदर मुझे पता है कई हिंदू हैं, मेरे दोस्त हैं, मेहरा साहब और ये और वो, तो वो वहां ही रहते हैं, मुसलमानों के अंदर रहते हैं, यारियां दोस्तियां सारा कुछ है। लेकिन आइडियोलॉजिकली पाकिस्तान एक एंटी सेकुलर, एंटी माइनॉरिटीज़ फ़लसफ़े के साथ आई और उसमें ज़ाहिर है, अब मैं कहता हूँ कि ये जो इंडिया के अंदर हो रहा है ना मुसलमानों के साथ, ये एक उसका रिएक्शन भी तो है ना। अगर आप एक कम्युनिटी के साथ इस तरह करते हैं, तो उनके अंदर भी तो एक फिर जोश आता है ना कि यार ये हमारे साथ क्यों हुआ है? तो वहाँ पे भी हो रहा है। That's the way I look at it.
हाँ नहीं, यहाँ तो खैर उसके और भी कॉजेज हैं रिसेंट विंटेज, क्योंकि in fact if you read my book तो I have elaborated that कि किस तरह से जब मैं कहता हूँ, कई बार मैं कहता हूँ कि Pakistan is not a territory, Pakistan is an idea.
मैं ज़रूर लूँगा आपकी किताब। हाँ।
तो
हाँ, आइडिया तो है, ठीक है।
तो हमारे यहाँ का जो अशराफ क्लास है वो ज़्यादा इनसिक्योर है। वो ज़्यादा इनसिक्योर इसलिए है क्योंकि जो मास ऑफ मुस्लिम्स है वो एक अलग तरह के एक लिबरल एनवायरनमेंट में रहता है, तो उनको लगातार ये ख़तरा रहता रहता है कि अरे ये कहीं जो है ये हमसे, हमारा कंट्रोल इनके ऊपर से कम नहीं हो जाए, तो इसलिए वो तरह तरह की तरह तरह की टैक्टिक्स ट्राई करता रहता है।
ये बिल्कुल मुमकिन है। हाँ। ये बात दुरुस्त हो सकती है। ये जो आपके हैं डॉक्टर फैज़ी, इनके साथ मेरी गुफ्तगू भी रही और उन्होंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू समझाया। तो मैंने कहा ये बिल्कुल ऐसे हो सकता है।
जी।
ये सारा अशराफ़िया की शरारत ही थी, वरना जो जो मुसलमान बेचारा दुकान चलाता है, छोटी-सी उसकी ज़मीन है, वहाँ से इतना गुज़ारा करता है, वो कहाँ मुल्क छोड़ के तो कहीं जाएगा, उसकी तो सारी वहाँ पे ही है। तो ये भी आप इस एंगल से भी देखें, आपसे मैं इसलिए बात करता हूँ कि आपके बहुत फॉलोअर्स हैं और कई मुझे गालियाँ देने के लिए आ जाते हैं कि हाँ, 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 बहुत आते हैं, बहुत आते हैं।
<laughs>
लेकिन मैं I don't mind it really क्योंकि मैं समझता हूँ ये भी एक रिएक्शन हो, होता है, होना चाहिए। लेकिन मैं तो खुले दिलों से हर एक को मिलता हूँ।
जी।
क्योंकि हर एक के अंदर एक इंसान है, अगर वो आप ज़िंदा कर दें तो वो काफ़ी है। थियोलॉजी कोई भी होगी ना, तो ये मानो संजय जी, वो इंसान की इंसानियत को कॉम्प्रोमाइज़ ही करेगी। मैंने कई ब्राह्मणों को कहते देखा है कि ये जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, हम इसको बिल्कुल नहीं मानते क्योंकि ये तो कास्ट सिस्टम की जो वो हायरार्की है उसको नहीं मानते। तो क्या करेंगे हम ये कह दें कि अब सारे हिंदू जो हैं पढ़े लिखे वो भी उसी में बिलीव करते हैं? No, that's not true.
नहीं तो, अ, वो कास्ट सिस्टम के बारे में तो खैर that's a completely different discussion, और वो भी कभी कर लेंगे क्योंकि उसके ऊपर भी मिसगिविंग्स ज़्यादा है, उसके जो ओरिजिन्स हैं, क्योंकि I have proved, in fact मेरा तो एक फेमस चैलेंज है कि आप किसी भी हिंदू डॉक्ट्रिन से दिखा दो कि there is birth based discrimination and now the price has gone up to commit based on commitments दस लाख इंडियन रुपीस, दस लाख इंडियन रुपीस में दूंगा।
चलें कभी वो भी करेंगे आपके साथ। <laughs> लेकिन अच्छा, लेकिन ये तो आपका मैं I am too old to go for your money, I will give it to someone. <laughs> लेकिन एक और बात है, ये तो आप मानते हैं ना कि मनुस्मृति के बाद whether it is part of the higher Hindu books of religion और नॉट, जो सोशल सिस्टम आया उसके अंदर तो caste system है।
It's not there even in the Manusmriti. You would be, you would be surprised to learn it's not there even in the Manusmriti.
हाँ जी? है यार, मैंने खुद पढ़ा है कि ये भी यूं है, मैंने खुद पढ़ा है।
<laughs> मैं, मैं आपको, मैं आपको दे दूंगा उसका डिस्कशन।
मेरे पास अंग्रेजी का तर्जमा मेरे पास है, अंग्रेजी का तर्जमा है।
<laughs> I don't know which translation you have.
लेकिन ये कहां से आई? ये ये कंस्पिरेसी फिर कब हुई?
Hmm.
ये कहां से आई?
नहीं, नहीं, देखिए, there are, there is, there are problems. There is a, a doctrinal problem and there is a behavioral problem.
चले Behavioural मानते हैं ना आप, हम बिहेवियर को हाँ।
वो that you have. तो ये जो है, we are not denying the existence, but the, the roots are not in the doctrine.
भाई behaviour भी तो किसी डॉक्ट्रिन से ही बना होगा ना, किसी वजह से बना होगा।
They are behavioral doctrine.
लेकिन आज जो बहस है ना, let's do it for another time. मैं तो आपसे बहस करके बड़ा एंजॉय कर रहा हूँ।
हाँ, तो उस, उसके बात करता हूँ। अ, मैं एक बस, अ, लास्ट क्वेश्चन ये पूछूंगा कि आपका कंक्लूजन ये है कि Jinnah never followed up on his 11th August speech, so it was probably not a serious और सिंसियर, uh, पोजीशन।
हाँ। never, never, बल्कि no, no, never, never, not even once. एक दफा कोई मुझे दिखा दे तो मैं मान जाऊंगा।
जी, तो ऑन this point बहुत सारे क्वेश्चंस आ गए आपके, बहुत सारे लोग देख रहे हैं इसको, तो वो they would like to ask you questions. तो,
हाँ, यार, my pleasure, जरूर।
तो अब मैं क्वेश्चंस पे चलता हूँ। उससे पहले सभी दर्शकों से अनुरोध कि कृपया लाइक कर लें, जो भी लोग देख रहे हैं, और लाइक का बटन दबा दें, वीडियो को शेयर अवश्य करें, हमें सब्सक्राइब करें जो नए लोग देख रहे हैं आज यहाँ पर, प्लीज़ सब्सक्राइब the channel जाने से पहले, और साथ में आप डिस्क्रिप्शन में जाके हमारे सपोर्ट और हमें फॉलो करने का भी आप कृपया उपक्रम करें। जी। Anurag Sinha, which books to read to understand the whole partition history and Indo-Pak history?
देखो यार, इंडो पाक हिस्ट्री पे तो आप मुझसे बेहतर जानते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ तो लिखी गई किताबें आइडियोलॉजिकली, वहां पे कोई इतनी बड़ी हिस्ट्री की किताब जो हिस्ट्री में डूब जाती हो कोई नहीं है। इंडिया के बहुत बड़े स्कॉलर हैं इसके अंदर। लेकिन अगर आपने Partition की हिस्ट्री पढ़नी है तो मेरी किताब पढ़ें, उसके बाद किसी और किताब के पढ़ने की जरूरत नहीं है। ठीक है, Partition क्यों हुई ये आप Jinnah वाली किताब पढ़ लें और Partition of punjab वाली पढ़ लें। तो अच्छा, बाय the way अपना संजय जी, अभी when we finish वो जो है ना मेरी पाकिस्तान the garrison state, वो मैं आपको बता दूंगा। वो इंडिया में एज अ ई बुक अवेलेबल है, आप उसको ले सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं।
अच्छा, अच्छा, तो आप प्लीज बता दीजिए क्योंकि मुझे मिली नहीं।
हाँ, मैं मैं बता दूंगा, बिल्कुल ठीक है।
I was looking for it.
और अगला सवाल।
अगला Raghav Gautam, it is a discussion of the greats. I am lucky to have read both of your books, that is Punjab, BBC and Unbreaking India. Thank you for coming together. Thank you, Raghav ji.
Well, I am so happy, I am so happy, I am extremely pleased कि हम दोनों एक को एक ही स्टेज पे हैं। ठीक है, मुझे भी बहुत खुशी है।
Next. Next. Nijis, do you think that Muslims in other parts of the world also find difficult to coexist with other religions and are striving for something, something like Pakistan? At least events imply so.
Let me not deny, ये देखें, रेडिकलाइज, रेडिकलाइजेशन मुसलमानों की दो तीन रूट से हुई है। एक तो ये जो ईरान में आया इस्लामिक, अ, इनकलाब आयतुल्लाह का है, तो वो शिया ऑरिजिन से, लेकिन उसकी अपील फिर सारे मुसलमानों के अंदर फैली, जिसको फिर सऊदी ने काउंटर किया सेक्टेरियन बेस पे। तो उससे पहले मुझे याद है जब हम आए थे यूरोप में तो सब लड़के जाके क्लब में डांस करना, ये करना, they were living like any young person would. उसके बाद जो मस्जिदों को फंडिंग हुई ईरान से या सऊदी अरेबिया से, वहां पे प्रीचिंग हुई कि आपने इन सोसाइटी से दूर रहना है। तो ये एक सेवेंटीज का फिनोमिनन है। फिर अफगान जिहाद शुरू हुआ। मुझे याद है ये अमेरिकन्स और ये सारे जितने मुसलमान, कोई बायोलॉजी पढ़ रहा है, कोई फिजिक्स पढ़ रहा है, कैंपसेस पे जाके वेस्टर्न यूनिवर्सिटीज के कहते थे कि आप क्या वक्त ज़ाया कर रहे हैं, इस्लाम में तो जिहाद की कॉल आप पे है और आप जाके जिहाद करें। तो ये सबको ला के पाकिस्तान के अंदर उनको ट्रेन करके उनका ज़हन टेररिस्ट बना के इन्होंने इस्तेमाल किया। वही बाद में फिर पाकिस्तान से इंडिया के कश्मीर में हुआ, मुंबई भी हुआ। तो ये एक इस्तेमाल इस्लाम का हुआ है। थियोलॉजी के अंदर इस्लाम के एक्सट्रीमिज्म बिल्कुल है, लेकिन हिंदुइज्म की भी एक्सट्रीमिज्म आप उनकी थियोलॉजी में इस्तेमाल कर ही सकते हैं ना। महाभारता के जो हीरो हैं और जो उसके एंटी हीरो हैं, उन्होंने जंगें तो लड़ी हैं ना फॉर राइट एंड रॉन्ग। तो इसका इस्तेमाल जो है ना आज के दौर में कैसे होना चाहिए, इस पे अभी मुसलमान are less educated, less developed, feel more cornered than let's say many others. ये आपकी बात दुरुस्त है।
जी हाँ, और ये भी फर्क है क्योंकि इन दी एब्राहमिक रिलीजन्स मैंने मेरा ये मेरी ये फाइंडिंग है कि जो फियर है, फियर ऑफ the लास्ट डे, वो बहुत साइकोलॉजी पे वर्क करता है। वो जो सिंगल बर्थ वाली जो बात है, हिंदूज में इतना इसलिए नहीं करता कि उनका ये है कि भाई मल्टीपल बर्थ्स हैं, चलो ये नहीं तो we will get an opportunity to correct, that affects the psychology.
That's very interesting. I think I like that idea, honestly. This is a very uh, original uh, argument I have heard. और मैंने रिसेंटली किसी को कहा है कि यार इतनी किताबें तुमने भेज दी हैं पढ़ने के लिए, प्लीज मुझे एक नया जन्म भी दिला दो एज ए ह्यूमन बीइंग <laughs> ताकि मैं ये किताबें पढ़ सकूं।
<laughs>
तो ये ख्वाहिश तो है। I do see the point, a very subtle point but a very interesting point. ठीक है, I like it, I like it.
This this taqleed works on on this psychology. This is what I found out. जो पूरा तकलीद वाला कॉन्सेप्ट है इसी पे काम करता
हाँ, ठीक है, लेकिन ये भी आप देखें, ये सिर्फ क्रिश्चियंस और मुसलमानों का प्रॉब्लम ही है, ज्यूज़ का ये प्रॉब्लम नहीं है।
है। जी हाँ।
ज्यूज़ ने तो लाइफ आफ्टर डेथ उनकी कोई डिस्कशन ही नहीं है कि इसके बाद क्या होता है। मेरे कई दोस्त हैं यहाँ ज्यूज़, जिनके मैं घर जाता हूँ, वो हमारे घर आते हैं, वो कहते हैं यार लाइफ आफ्टर डेथ जूडाइज्म में कोई उसका जिक्र नहीं है। This is only a fixation of Christianity and Islam के डूम्सडे होगा और some will go to hell, other will go to heaven and finally if you are a believer आप ही जाएंगे जन्नत में। इस किस्म की जो है ना ये सोच, ये दो मजहबों में है, क्रिश्चियनिटी में और इस्लाम में, जूडाइज्म में नहीं है। इसीलिए वो इसराइल के ऊपर इतने फनेटिक हैं, because for them the God, the land God promised is Israel, whereas for Christians and Muslims the real reward begins after death. ये भी जरा मेरा ख्याल था मैं आपके साथ शेयर कर लूं।
Okay. I was not aware about Judaism का ये जो आपने thank
हाँ जी, वही ना, मैंने आपको तभी बता दिया, I am enjoying your company, ये भी है।
thank you, thank you.
<laughs>
I have written a small booklet, all religions are not the same. वो मैं आपको भेजूंगा।
हाँ, अच्छा ठीक है।
इस, इसमें ये चीजें जो है वो थोड़ा सा और डीपली डेवलप्ड है। Anurag Sinha, why doesn't Pak allow India to use roads and go to Central Asia and Iran? We can go till Europe if Pak allows us. What do you say?
No, I say open the दो अपना रोड्स और पाकिस्तानियों तुम सिर्फ उनसे ड्यूटी लेते जाओ तो विदाउट जीरो इन्वेस्टमेंट 100% प्रॉफिट है। ये तो पाकिस्तान गवर्नमेंट जो है वो they think कि इस आर्गुमेंट को इस्तेमाल करके वो कश्मीर पे शायद इंडिया से कुछ करवा लेंगे। I think they are totally wrong. Pakistan अगर ये रोड खोल दे तो पाकिस्तान को ही फायदा है और इंडिया को फायदा भी है, तो दोनों मिलके क्यों ना फायदा हम उठाएं। मेरी तो ये आर्गुमेंट है, मैं एग्री करता हूँ सिन्हा साहब से।
ये भी एस्टैब्लिशमेंट की प्रॉब्लम है। जब एनएसए मोईद यूसुफ थे आपके Imran Khan के, before becoming NSA he used to give exactly this argument कि we should profit out of this. तो जैसे ही एनएसए बने,
और ये आर्गुमेंट वैसे मेरी है, माफ करना, ये मेरी आर्गुमेंट है, ये सारे इस्तेमाल करते हैं।
अच्छा, और एनएसए बनते ही पलट गए, उल्टा हो गए।
<laughs> ये हाँ, यही मैं कह रहा हूँ ना, मेरी आर्गुमेंट्स हैं, गैरिजन स्टेट खत्म ही इस पे होती है कि आज तक तुम ये जियो स्ट्रेटेजिक कर करके मिलिट्री इस्तेमाल करते रहे हो, इसको अब इकोनॉमिकली इससे फायदा उठाओ, जीरो तुम्हारी इन्वेस्टमेंट है, हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट है, इससे ज्यादा स्टूपिड पॉलिसी और क्या हो सकती है।
हम्म,
तो अब ये सारे मेरी आर्गुमेंट्स इस्तेमाल कर देते हैं, हुकूमत में आते हैं तो चुप हो जाते हैं, मगर मॉरली बात सही है, प्रैक्टिकली बात भी सही है कि ट्रेड अगर होगी तो सिर्फ चाइना को क्यों एडवांटेज हो, why not India?
करेक्ट।
हाँ
बल्कि चाइना को तो होगी क्या, <laughs> उस पे भी मेरा एक आर्ग्यूमेंट है कि China, <laughs> the eastern western part of China, they don't really <laughs> need anything through that route.
ठीक है।
Manthan, is it true that British themselves wanted to leave India after World War II as it was not profitable for them to rule India anymore? Question to both of you. आज तो इश्तियाक साहब को ही डील करने दें इस क्वेश्चन से।
वेल, देखें, मैंने बताया है और ये संजय जी ने भी इसका जिक्र किया था, जब Lord Wavell second last viceroy आए हैं तो आउटगोइंग जो वाइसरॉय थे लॉर्ड लिनलिथगो, उन्होंने कहा कि we are here for another thirty years, which meant कि 1973 तक, और इसका मतलब यह था कि 73 में जाके हम डिसाइड करेंगे कि आगे कहाँ जाना है। नहीं, हुआ यह है कि जो थी ना कैपेसिटी बरतानिया की इंडिया को होल्ड ऑन करने की, वो एग्जॉस्ट हो गई थी। सेकंड वर्ल्ड वॉर तो वो जीत गए थे, लेकिन उनकी इंडस्ट्री तबाह हो गई थी, उनके जो राशनिंग थी वो कभी हिंदुस्तान में नहीं हुई इस तरह राशनिंग। ठीक है, बंगाल का फैमिन तो हुआ, लेकिन बाकी इलाकों की मैं बात कर रहा हूँ। तो तनख्वाहें जो हैं ब्रिटिश ऑफिसर्स की वो अमेरिकन दे रहे थे, तो अमेरिकन प्रेशर था कि you leave India now. Why? जब तक अंग्रेजों के पास इंडिया था तो गुड्स भी तो उनकी बिकती थी ना, अमेरिकन वांटेड फ्री ट्रेड ताकि उनकी गुड्स भी यहाँ पे आए। तो ऐसे हुआ है, अंग्रेजों के बस में नहीं रहा हिंदुस्तान में हुकूमत करना, वरना जितनी मौज उन्होंने यहाँ की है कहाँ और की है।
हम्म, I think they
सारे टाइगर्स हमारे मार दिए, सारा जो यहाँ का नेचुरल इकोसिस्टम था तबाह करके गए हैं यहाँ पे।
and probably the naval mutiny also helped.
And that also helped, of course, that also helped.
Next. Dr. Sharma, even if India gives Kashmir on a plate, Pakistan will find other ways to fight with India. It is not geographic area, people, but the idea, oblique mindset of Pakistan.
ये भी I would like to challenge, ये इतनी आसान बातें करके ना तो केस नहीं जीता जा सकता। देखें इंडिया और पाकिस्तान की कितनी जंगें हुई हैं, तीन चार जंगें हुई हैं, लाइन ऑफ कंट्रोल पे फायरिंग होती रही है, सारा कुछ होता रहा है। 62 की वॉर के अंदर पाकिस्तान के पास चांस था कि वो इधर चाइना की वॉर हो रही है तो वो इंडिया को अटैक कर देते, लेकिन Ayub Khan did not want to do it. हालांकि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहा था कि this is a good opportunity, let's do it. ये भी मानना पड़ता है कि प्रेसिडेंट कैनेडी का एक लेटर भी आया था अयूब खान का कि आप प्लीज मत करें, but Pakistan could have done it, no they didn't do it. उसके बाद आप देखें जो इंडस वाटर ट्रीटी है, वो उस पर छोटा मोटा झगड़ा ये वो सारा कुछ होता रहता है, लेकिन दोनों मुल्कों के जो इकोनॉमी है उन पे डिपेंडेंट है एग्रीकल्चरल, तो वो उसको मेंटेन कर रहे हैं। यार इतना ऐसी बात कोई नहीं है कि अ, पाकिस्तान ठीक है क्योंकि Partition इन्होंने करवाई, they need an argument all the time to justify it, लेकिन ये कब तक इसको ड्रैग करेंगे? इनका सत्यानाश हो गया पाकिस्तान की इकोनॉमी का, तो एक दिन इनको अकल आ जाएगी। अभी यही लगता है कि अगर कश्मीर, अव्वल तो कश्मीर आपने देना नहीं तो ये आप ऑफर क्यों कर रहे हैं? मजाक के तौर पे कर रहे हैं।
ये क्रिस्टीन फेयर का आर्ग्यूमेंट है।
वो ठीक है, क्रिस्टीन फेयर को भी मैं जानता हूँ अच्छी तरह, she is a clever woman, तो वो ठीक बात करती हैं। हो सकता है साइकोलॉजी पाकिस्तान की लीडरशिप की यही बन गई हो, लेकिन भूखों भी तो हो गए हैं ना, बुरा हाल है, तो कहीं तो अकल आ जाती है। हाँ जी,
वो है, लेकिन वो बात तो नया मदीना करके कि साहब अब हमने मदीना, नया मदीना बना लिया है, अब हमें दिल्ली वाला मक्का फतेह करना है।
और नहीं नहीं, ये सब स्लोगन मॉन्गरिंग है ऑफ पीपल who feel कि उनकी अचीवमेंट जीरो है और उनके क्लेम्स बहुत हाई हैं। ये जो फ्रस्ट्रेशन हो जाती है ना, ये उसकी इंडिकेशन है। वरना सारे इंडियन फिल्में देखते हैं, you know, मैं मेरे अपना खानदान वेरी इस्लामिक, मेरे चचा की बेटी की शादी थी, when I went there तो जो रस्में हुई और ढोलकी हुई और ये सारा कुछ हुआ, सारे लता के गाने और बॉलीवुड के इस्लामिक इस्लाम जमात इस्लामी के बैकग्राउंड में हो रहे हैं।
जी अगला
तो अवाम के हद तक पीपल are practical और सेंसिबिलिटीज लोगों की वही है जो इस सब कॉन्टिनेंट की हैं। आप ये देखें, हिंदुस्तानी म्यूजिक के बड़े नाम जो है उसमें मुसलमान ज्यादा हैं यार, कैसे हो गए अगर सारे मुसलमान थियोलॉजी के जरिए चलते? ये ऐसे कभी नहीं हुआ। Theology is a problem, I do agree, but theology is not such a great problem कि अकल से आदमी उसको साइड पे ना डाल दे। आफ्टर ऑल क्रिश्चियनिटी ने भी तो सबसे ज्यादा जंगें की, वो वॉर ऑफ रिलीजन्स कहाँ पे हुई हैं? तो यूरोप में हुई हैं।
तो if they can come to their senses why can't we?
Islam is waiting for a renaissance. आपके यहाँ इज्तिहाद तो हुआ नहीं ना, 11th सेंचुरी में बैन कर दिया गया तो उसके बाद फिर
I agree वो जब वो जब होगा तो तभी बात बनेगी। ठीक है, I agree.
जी। Next. Shnijes, some enlightened minds of Pakistan today are criticizing IK for using religion in politics, but same are not criticizing Jinnah for doing the same. Why?
Most people don't know, उन बेचारों को तो पता भी नहीं, वहां पे तो Jinnah साहब इज़ अ सेक्रेड फिगर, उनके मुतालिक तो कोई ये सोचते ही नहीं कि उन्होंने कोई भी चीज गलत की हो। लेकिन Imran Khan तो कंटेम्प्ररी है ना, तो उसकी हर हरकत लोग देख सकते हैं। पाकिस्तान की ऑर्थोडॉक्सी ये है कि find all faults but never with Jinnah, ये उनकी एक ऑर्थोडॉक्सी है, वहां पे नहीं आप बोल सकते, ये प्रॉब्लम है वहां का।
<laughs>
I agree.
Ji. Next question. Manthan, which community in Pakistan is more anti-India now, Muhajirs or Punjabis?
ये यार मुझे कोई नहीं पता, इसका मैं क्या जवाब दूं, मैं तो खुद पंजाबी हूं, तो मैं तो कोई एंटी इंडिया नहीं हूं, और मेरे कई दोस्त जो हैं वो एंटी इंडिया नहीं है। मुहाजिरों से आप पूछें, वो क्यों पाकिस्तान बनाया तो उन्होंने है, शुरू तो शरारत वहां से हुई है। पंजाबियों ने तो 1937 40 तक इनके साथ नहीं थे, ये तो मुहाजिरों की शरारत है।
मतलब फोर्टी, फोर्टी सिक्स में भी punjab में कांग्रेस अलायंस गवर्नमेंट बनी थी।
हाँ, अच्छा, वहां पे देख लें, डिस्कस अपना Sanjay ji, let me tell you one thing, जब इलेक्शन रिजल्ट आया ना, तो मुस्लिम लीग के सेवेंटी, सेवेंटी थ्री सीट्स या 75 सीट्स आई, कांग्रेस की 50 और, अ, पंथिक पार्टीज की 23 और 10-12 सीटें ये जो होती हैं शेड्यूल कास्ट और क्रिश्चियंस और ये उनकी थी।
कांग्रेस भी
तो जवाहरलाल Nehru वाज इन फेवर के मुस्लिम लीग और कांग्रेस मिलकर हुकूमत बनाए, इसको ओवर रूल किया गया by the other section of Congress. ये भी मेरी नई किताब में आ रहा है। तो आप Nehru को हर बात पे तो नहीं ना अक्यूज कर सकते। यहाँ पे ही वाज इन फेवर कि अगर हुकूमत बन जाती तो शायद हिस्ट्री का एक और फेस बनती। I can promise you, you can trust.
हाँ, but 1937 में यूनाइटेड प्रोविंसेस में he went back on his promise.
हाँ, वहां पे गलती की है ना, तो इस दफा he was rectifying for it, but it was too late, नहीं हो सका।
Jinnah.
ठीक है।
Anurag Sinha, is reunification possible for India Pakistan? How to do it?
I think if they just become good neighbors and, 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 uh, exper-, ex-, experiment with it, then next uh, steps can be taken. एक ड्रास्टिक पाकिस्तान बनने के बाद इंडिया और पाकिस्तान एक हो जाए, मेहल आपकी तरफ भी उसकी कोई तैयारी नहीं है।
Mm-hmm.
आपने अपनी जमहूरियत चला ली है, इलेक्शन करवाते हैं, तो वो आपकी सक्सेस स्टोरी है। आप इतने ज्यादा मुसलमान दोबारा पाकिस्तान इंडिया में ले आए जिनकी कोई उसमें कमिटमेंट ही कभी नहीं है, तो why would you want to uh, jeopardize your own system. अब हिस्ट्री ने जो कर दिया है उसको आराम आराम से हम चेंज कर सकते हैं, ग्रेजुअली। एकदम करेंगे तो वो काउंटर हो जाएगा।
जी बिल्कुल, absolutely I agree with you, specially now that Pakistan is now on every index is so far behind India कि Indians would think three times before even thinking of that.
वही ना। hmm.
Uh, Shnijis, what is more important part of Pakistan identity? One, anti-India, anti-Hindu, or two, commitment to Islam?
अ, इसका सवाल का जवाब जरा मुझसे सुन ले, बड़ा इंटरेस्टिंग है। 2013 में मैं बेंगलोर में, डीप साउथ इंडिया में, I went there to give a talk, वहाँ की जो साइंस इंस्टीट्यूट है। तो जिस हॉल में हमारा ये हो रहा था, अभी शुरू ही हुआ था, तो young Indian girl got up and said, sir why do Muslims, Pakistanis hate India so much? तो I was actually taken aback कि मैं यार इसका क्या जवाब दूं। तो फिर मैंने एकदम, वो कहते हैं ना कि जब आप एक मजबूरी की सूरत में हो तो आप क्या करते हैं, I thought of idea how to respond. तो मैंने कहा बात सुनो, आज तक मैं ये दुख करता रहा हूं कि पाकिस्तान का लिटरेसी रेट इतना लो क्यों है, लेकिन आज मुझे खुशी हुई है कि वो लो है, उसकी वजह है कि जो लोग ये हेट आइडियोलॉजी और ये वो सीखते हैं वो इन स्कूलों में गए हुए हैं। छाबड़ी वाला, रिक्शे वाला, दुकानदार, जितने हिंदू मैंने देखा है और सिख गए हैं पाकिस्तान में, लोगों ने कहा है कि बहन जी आप आ गई हैं, आप तो हमारी मेहमान हैं, आपसे नहीं हम पैसे लेते। छाबड़ी वालों ने कहा कि नहीं आप जो चाहे ले लें, आप आज Lahore में आए हैं, आप हमारे मेहमान हैं। तो पीपल गो बैक एम्बेरस्ड कि ये लोग कौन हैं जिनका हम सुनते हैं कि वो हमको हेट करते हैं, वो तो हमसे जो मोहब्बत दिखाते हैं शायद हमने कभी दिखाई नहीं उनके, उनके साथ। तो ऐसे भी है, आम लोगों के अंदर ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन एक स्टेट जो होती आइडियोलॉजिकल है, उन्होंने एक माइंडसेट बनाया होता है और वो जाहिर है एंटी इंडिया बुनियाद पे ही बना है। सारी Partition की लॉजिक ही anti Hindu, anti partition, pro partition थी, तो वो इस स्टेट का हिस्सा है, ये मानना पड़ेगा। लेकिन ये भी मेरे ख्याल से at one point can be neutralised, क्योंकि दो स्टेट्स तो बन गई हैं ना, और अगर दोनों मान लें कि हमको रहना भी यहाँ है और कोऑपरेशन में फायदा है, तो दोनों चीजें पूरी हो जाती हैं। पाकिस्तान पाकिस्तान रहता है, इंडिया इंडिया रहता है, लेकिन नॉर्मल रिलेशंस भी एस्टेब्लिश हो जाते हैं। तो मैं इस तरह देखता हूँ।
Next.
Abhinag, you say that Muslims learn to coexist with Hindus in India despite ruling for so many years in India, despite theological mandate. If so, then how will you describe Iran, Egypt and Mesopotamia?
What do you want me to describe in, in that country, in those countries? Iran used to be a monarchy जो मॉडर्नाइजिंग थी, उसको मौलवियों ने गिरा दिया और उसके अंदर भी वेस्टर्न पावर्स ने मौलवियों को लाने में एक रोल प्ले किया। हाँ जी, इजिप्ट भी जो था वो तो एक सेकुलर नेशनलिस्ट रिजीम थी, उसका भी सत्यानाश हुआ। मेसोपोटामिया से आपका मतलब है इराक, तो सद्दाम हुसैन को किसने गिराया? Saddam Hussein was a friend of India. आप ये भी तो देखें ना कहाँ पे क्या हुआ है। इस्लामिज्म को इस्तेमाल किसने किया है? ये वेस्टर्न पावर्स ने किया है। अब इनको जब से 9/11 हुआ है, इनको इस्लाम में टेररिज्म भी नजर आती है। उससे पहले उनको ये फ्रीडम फाइटर कहा करते थे और ओवल वो क्या कहते हैं रूम में बुला के तो उनको बकअप कहते थे कि you are great freedom fighters. ये भी तो आप जरा नोट कीजिए ना।
इनके, इनके रिजीम चेंज टूल्स थे।
वही ना, यही तो मैं कह रहा हूँ।
नेक्स्ट
नेक्स्ट सवाल लाओ यार।
हमें इश्तियाक जी एक पुस्तक अंबेडकर के रोल पे भी लिखी है कि कैसे उन्होंने डे ऑफ डिलीवरेंस से लेके Partition होने तक Jinnah का साथ दिया था। अंबेडकर एक बड़ा टूल था ब्रिटिश का कांग्रेस को ब्लैकमेल करने के लिए।
देखो यार, ये दलित सिचुएशन पे मुझसे हम ना ही बोलें तो अच्छा है, क्योंकि उनकी अपनी सेंसिटिविटीज बहुत हैं, तो इसको आप लोग ही डील करें। मैंने अपनी किताब में अलबत्ता दिखाया है कि आ, ये मुझे समझ नहीं आई कि why would a Dalit leader want कि पाकिस्तान बन जाए, क्योंकि अगर वो कहते हैं कि हिंदू उन्हें ओप्रेस करते हैं तो इतने मुसलमान जाने के बाद तो हिंदू मेजोरिटी इंडिया में बढ़ जाती थी।
Okay.
Why was he so keen on it? हो सकता है जो आप कह रहे हैं उसमें कोई सच हो
There are many contradictions.
कि अंग्रेज हाँ, अंग्रेज उन्हें इस्तेमाल करते रहे हैं, ये भी बिल्कुल फैक्ट है।
There are many contradictions.
बल्कि मेरी जो एक ये है ना, ये Jinnah वाली किताब में कैबिनेट मिशन ने क्या कहा डॉक्टर अंबेडकर को जब वो मिले, I think this is the fifth of April 1946। उन्होंने कहा सुनो, we are living in India, so our advice to you is to go and join hands with the left wing of the Congress. ये मेरी किताब में आप पढ़ लें और ये कोटेड है from the transfer of power. तो अंग्रेजों ने इस्तेमाल तो डॉक्टर अंबेडकर को किया है ना, और अंबेडकर की मैंने तकरीरें पढ़ी हैं कि इन्होंने यहाँ पे आके अपर कास्ट के जरिए ही अपना निज़ाम यहाँ पे चलाया और हमें तो कुछ नहीं दिया। बाकी उनके लिए क्या किया इन्होंने?
कुछ भी नहीं किया। ये तो जब इंडिया आज़ाद हुआ है तो इनकी रिजर्वेशंस भी आई हैं। हाँ, उनको राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में बुला लेते थे, लेकिन दलित्स के लिए उन्होंने क्या किया? Why didn't they ban untouchability? मुस्लिम पानी, हिंदू पानी और उसके साथ दलित के साथ जो हुआ है, ये अंग्रेज ने नहीं इस्तेमाल किया, कांग्रेस ने आके खत्म किया उसको।
Next, Kalyan Ram Ganti. Imran Khan was talking about establishing Medina rule in Pakistan, but Pakistan's have nothing to do with Medina. Pakistan was actually a part of the Gupta Empire, which actually had Swarna Yuga, golden period of the subcontinent. But history begins from uh, <laughs> history begins from Qasim.
बात ये है, ये आपकी ये आपकी हिस्ट्री है, उनकी अपना तरीका है हिस्ट्री देखने का। ये इसका मेरे पास कोई जवाब नहीं है कि गुप्ता के थे कि नहीं थे।
वो मोहम्मद बिन कासिम से शुरू होती है उनकी तो हिस्ट्री।
हाँ, वो मोहम्मद बिन कासिम से शुरू कर लेते हैं, आप गुप्ता से शुरू कर लेते हैं। हाँ जी, कोई और आएगा।
नहीं हमारे तो goes <laughs> goes far back.
हाँ, हाँ।
Anyway, next.
जितना आप डीप जाए उतनी कॉम्प्लिकेशंस हो जाती हैं।
Anurag Sinha, how does Mr. Ahmed look at RSS, good or bad organization?
यार ये बार-बार एक ही बंदा सवाल कर रहा है, so many questions of the same man. How does Mr.
Uh, yes.
Ahmed look at RSS, good or bad organization? देखें जी, RSS is a
You can pass it over. <laughs> आपको, yeah, if you don't want to comment on this, you can leave it.
<laughs> नहीं नहीं, मैं कहूंगा कि आरएसएस की जो पाकिस्तान में है वो जमात इस्लामी है।
<laughs>
Both are ideological movements and वो एक राम राज का जो कॉन्सेप्ट, राम का कहना नहीं, हिंदू राष्ट्र के कॉन्सेप्ट को लेके चलते हैं। मैं सेकुलरिज्म में यकीन करता हूँ। So I think I have a difference with them. ठीक है।
Anyway, Jyotsna Rani, Namaskar sir. Why are Ahmadiyas persecuted in Pakistan?
माधुरी डिस्कट दीक्षित लग रही थी लेकिन नाम कुछ और है। वेल एनी हाउ, बात यह है कि मुसलमानों के अंदर एक बिलीफ है कि Prophet Muhammad was the last of the prophets given a message to give to humanity. अब whether this is right or wrong to believe it is not my problem. अहमदियों का क्लेम है कि नहीं, उनके बाद भी नबूवत जो है वो कंटिन्यू करती है विथ मिर्ज़ा गुलाम अहमद जो कादियान में पैदा हुए थे, बटाला के पास एक कस्बा है, हाँ, हैमलेट। इतना फर्क है। तो अहमदी मुसल बाकी मुसलमानों को मुसलमान नहीं मानते, वो उनको नहीं मानते क्योंकि मुसलमान सुन्नी और शिया मेजॉरिटी हैं, तो अहमदी जो है they are at the receiving end. अगर ये अहमदी स्टेट होती तो वो दोनों के साथ ये यही हरकतें करते। ये बिल्कुल मिनॉरिटी और मेजॉरिटी का प्रॉब्लम है। Belief wise belief wise they can not accommodate one another, ये मसला है।
Uh, next question.
Raghav Gautam, is it true that Jinnah was a third generation Muslim? We see that even Bhutto, his mother was Hindu. Why is it that early generation of Muslims have so much anger against their ancestors?
How would I answer?
<laughs> Anyway,
मेरे भी बुजुर्ग किसी ज़माने में हिंदू ही होंगे। जो हमारी वो जो है मिथोलॉजी वो तो हमें कभी कुछ शो कर देती है कि ईरानी है, कभी
you, you, you may not, uh, answer, uh, off-topic questions.
हाँ, बस बस ठीक है, छोड़ें इसको फिर, ठीक है।
Dinesh Patel, thank you ji. Uh, Rahul Darji, क्या इंडिया बात शुरू करके once and for all Kashmir issue resolve नहीं कर सकते? Again off topic, let's move on to the next.
off topic चलें, ठीक है।
Uh, what is Pakistan fascination with born again Muslims, Jinnah, Iqbal, Imran? Well, this is the last question.
What can I say?
<laughs> This is the last question, sir.
नहीं, फैसिनेशन ये है कि वो समझते हैं कि इन्होंने पता नहीं आइडियल थे व्हाटएवर हाँ।
Okay, there's one more. Next. Uh, D. Singh. So please briefly share how the Muslim League treated the Dalit leader Jogendranath Mondal, who supported them.
हाँ।
He was Pakistan's first law minister. Uh, this is on topic.
Well, the best हाँ जी, ये बड़ा अच्छा टॉपिक है। मेरी आप जाएँ अ अ, यूट्यूब पे Ishtiaq Ahmed और वहाँ लिखे जोगिंदर नाथ मंडल। तो अ, अब्बास हैदर के साथ पूरी मेरी डिस्कशन है, जो I think 80,000 people have liked वहाँ पे आप देख लें, वो पूरी डिटेल मैंने डिस्कशन वहाँ पे की है। कि मंडल ये जो है अ, इलेक्शन के दौरान तक 45-46 के तो इम्पोर्टेंट थे, जब पाकिस्तान बन गया तो he was not very useful any more क्योंकि कांग्रेस के साथ तो झगड़ा खत्म हो गया था, तो उनको इग्नोर किया गया। और बाद में अ, 1950 में जब हिंदुओं के ऊपर ईस्ट पं-, पाकिस्तान के अंदर अटैक हुए हैं, कास्ट हिंदुओं पे और दलित कम्युनिटी पे भी, और 10,000 लोग मार दिए गए, तो देन ही रियलाइज्ड कि उनका यहाँ पे रहना बिल्कुल बेमायनी है। और उनका लेटर भी मैंने अपनी Jinnah वाली किताब में छाप दिया है कि हमारे साथ क्या जुल्म हुआ है, तो आप वो पढ़ लें और मेरा वो वीडियो आप जरूर देख लें।
Yeah. और वो लेटर जो है वो मेरी किताब में भी पूरा छपा हुआ है।
हाँ, ठीक।
इसी के साथ we come to the end of the session. Thank you all viewers and thank you so much to Dr. Ishtiaq Ahmed. Very grateful to you for coming to the channel and enlightening our viewers. Thank you so much. Good night from here.
बहुत मेहरबानी है, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।